तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि ब्लॉगर के थीम को कस्टमाइज जो है कैसे किया जाता है। इस वीडियो में इसका जानकारी आपको मिलने वाला है। तो अगर आप जो है अपने ब्लॉगर के थीम को कस्टमाइज कर लेते हो तो आपका जो है ब्लॉगर का थीम बहुत ही अच्छा दिखता है। और इससे होता क्या है कि आपके ब्लॉगर पर जो है बहुत ही तेज़ी से ट्रैफिक आता है और आपको जो है एडसेंस अप्रूवल बहुत ही जल्द मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कस्टमाइज का कमाल होता है सारा। तो कस्टमाइज कैसे किया जाएगा ब्लॉगर के थीम को, तो इस वीडियो के अंदर मैं यही जानकारी देने वाला हूं। तो देखते रहना इस वीडियो को एंड तक। अगर वीडियो सही लगे तो कर देना इस वीडियो को लाइक। तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो सबसे पहले जो है मैं बताना चाहूँगा कि ये जो है मेरा ब्लॉगर पे ये जो है वेबसाइट है, ठीक है। अभी जो देख रहे हो ये ब्लॉगर पे पोस्ट लिखा हुआ है। यहाँ पे जो है तीन लाइन पे हम क्लिक करेंगे और तीन लाइन पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे हम करेंगे क्या कि व्यू ब्लॉग पे क्लिक करेंगे। व्यू ब्लॉग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो है फ्रेश फोटो गैलरी का ब्लॉग है, ठीक है। तो ये जो है अभी तक ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम पे ही है। इसको जो है मैं एडसेंस अप्रूवल के लिए अप्लाई कर दिया हूँ और कुछ दिन में जो है इस पर एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो है होता क्या है कि कस्टमाइज़ कैसे करना है। देखो यहाँ पे जो है कस्टमाइज़ करना बड़ी बात नहीं है, लेकिन इसके अंदर में जो है कस्टमाइज़ क्या चीज़ किया जाएगा वो समझना बड़ी बात है। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि देख सकते हो कि ये जो है थीम है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो अभी जो है सिर्फ देखो कस्टमाइज से रिलेटेड मैं वीडियो पहले ही बना दिया हूँ कि थीम को जो है कस्टमाइज कैसे करना है। और मैं आपको बता दूं कि इसमें जो है मैं आपको बताने वाला हूं कि इसके अंदर में जो है कस्टमाइज क्या क्या चीज़ किया जाता है, ठीक है। बाकी कस्टमाइज फुल कस्टमाइज कैसे करना है वो जानकारी तो आपको मिल ही जाएगा। बस आपको करना क्या है कि इस वीडियो को देखते रहना है एंड तक। तो चलिए यहाँ पे बता देता हूँ कि इसके अंदर में कस्टमाइज क्या क्या चीज़ किया जाता है। तो सबसे पहले आप ऊपर में देख रहे होंगे कि जिस पे लिखा हुआ है लोगो के ऊपर फ्रेश फोटो गैलरी, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो है लोगो लगाया जाता है और उसके बाद मैं आपको बता दूं कि नीचे आप देख रहे होंगे फेसबुक, पिंटरेस्ट, इंस्टाग्राम, ट्विटर। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले किया क्या जाता है कि देखो यहाँ पे जो है आपको अपने अपने सोशल आईडी को यहाँ पे लिंक करना होगा। जैसे कि अगर आपके पास फेसबुक का अकाउंट है तो यहाँ पे जो है फेसबुक का अकाउंट लिंक करना होगा, पिंटरेस्ट का अकाउंट लिंक करना होगा, इंस्टाग्राम का अकाउंट होगा तो इंस्टाग्राम का अकाउंट यहाँ पे लिंक करना होगा, ट्विटर का लिंक करना होगा। बाकी मैं आपको बता दूं कि देखो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे जैसे कि फेसबुक है, पिंटरेस्ट है, इंस्टाग्राम है और ट्विटर है, तो हमारे पास चार अकाउंट है तो चार मैंने यहाँ पे लिंक कर दिया है। अगर आपके पास दो अकाउंट होगा सिर्फ फेसबुक का या इंस्टाग्राम का, तो आप यहाँ पे दो ही अकाउंट लिंक कर सकते हो। यहाँ से जो है अगर आप चाहो तो पिंटरेस्ट को हटा सकते हो, ट्विटर को हटा सकते हो। ये जो है कस्टमाइज का कमाल है, ये हट जाएगा। बाकी अब मैं आपको बता देता हूँ कि देखो यहाँ पे जो है इस साइड में सर्च का आइकॉन है, इस पे जब कोई क्लिक करेगा तो यहाँ पे जो है लिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो लिखेगा, जैसे कि मेरा ये फ़ोटो वेबसाइट है, तो अगर मैं यहाँ पे कोई सा भी फ़ोटो सर्च करूँगा तो वो फ़ोटो क्या होगा कि आ जाएगा, ठीक है। जो मेरे वेबसाइट के अंदर में होगा वही फ़ोटो आएगा, ठीक है। तो ये जो है गूगल के जैसे काम नहीं करता है, बस आपके वेबसाइट पे जो चीज़ होगा वही चीज़ आएगा, नहीं होगा तो नहीं आएगा। लेकिन ऐसा होता है कि जब आपका ब्लॉग पुराना हो जाता है तो उसमें इतने सारे पोस्ट डले होते हैं कि कोई ना कोई एक पोस्ट जो है आ ही जाता है सर्च करने के बाद। लेकिन चलो ये तो ब्लॉग जब पुराना हो जाता है तब की बात है। लेकिन यहाँ पे जो है ये तीन लाइन है इधर की साइड में, ध्यान देना। यहाँ पे जब क्लिक करोगे तो इस साइड में जो है होता क्या है, तो जैसे कि लिखा हुआ है love, romantic, Mahakal photo, Buddha photo, love couple, sad boy, sad girl, ठीक है। तो इसे जो है कैटेगरी बोला जाता है। कैटेगरी बना के आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ जो है यहाँ पे आप डाल सकते हो। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखो इसमें सिर्फ समझना पड़ेगा कि कस्टमाइज़ क्या क्या करना पड़ता है, बाकी कस्टमाइज़ करना कोई बड़ी बात है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको बता दूँ कि देखो यहाँ पे जो है आपको रिसेंट पोस्ट मिल जाता है, जितना जितना भी आप चाहो रिसेंट पोस्ट में उतना आप लगा सकते हो। पाँच चाहो पाँच लगा सकते हो, छः चाहो छः लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है रिसेंट पोस्ट दिख जाता है। बाकी उसके बाद जो है यहाँ पे दिख रहा होगा एक दो तीन, तो ये जो है नंबर है। कोई अगर चाहेगा कि हम जो है तीन नंबर पे क्लिक करके पोस्ट को देखें तो तीन नंबर पे क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। बाकी नीचे जो है लेवल का ऑप्शन है, तो मैं पहले ही बता दिया हूँ कि लेवल आपको बना के काम करना होगा, ठीक है। तो लेवल और कैटेगरी दोनों एक ही चीज़ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है नीचे में आपको कैटेगरी डालना होगा, ठीक है। बाकी उसके बाद जो है नीचे आ जाता है पॉपुलर पोस्ट। तो यहाँ पे जो है आपको करना क्या होगा कि यहाँ पॉपुलर पोस्ट में आप कितना दिखाना चाहते हो, आप पाँच दिखाना चाहते हो आप पाँच दिखा सकते हो, छः दिखाना चाहते हो छः दिखा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ अपने मर्जी के ऊपर है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। बाकी उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि नीचे आप देख सकते हो कि फेसबुक का यहाँ पे आइकॉन दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर कोई क्लिक करके लाइक करेगा तो होगा क्या कि आपके फेसबुक पे डायरेक्ट लाइक हो जाएगा, ठीक है। आपका पेज ओपन नहीं भी करेगा, बस लाइक के बटन पे यहाँ पे क्लिक करेगा और लाइक हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा शेयर करना होगा तो शेयर के बटन पे क्लिक करके शेयर कर सकते हैं। बाकी नीचे में आपको दिख रहा होगा privacy policy, contact us, about us और कॉपीराइट सी दो हज़ार इक्कीस, fresh photo gallery, all right reserved. तो यहाँ पे जो है इतना सारा कस्टमाइज आपको करना होता है, ठीक है।
तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि देखो यहाँ पे जितना भी चीज़ आपको दिख रहा होगा ना, लोगो, फेसबुक आइकॉन, पिंटरेस्ट, ये सब का कस्टमाइज़ करना होगा। बाकी चलिए थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि कस्टमाइज़ कैसे करना है। तो ये सब चीज़ आपने देख लिया। तो इतना चीज़ अगर आप करते हो अपने ब्लॉग वेबसाइट के अंदर में कस्टमाइज़, तभी आपको जो है एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा। और उसके बाद होगा क्या कि कस्टमाइज़ करने के बाद आपका ब्लॉग जो है बहुत ही अच्छा दिखेगा। तो ऐसे में जो है आपके ब्लॉगर पे बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक आएगा। तो चलिए मैं पहले इसको कर देता हूँ बैक। बैक करने के बाद मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं बैक कर दिया हूँ। अब बैक करने के बाद होता क्या है कि यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे तीन लाइन पे फिर से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है होता क्या है कि लेआउट पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ लेआउट पे हम क्लिक करेंगे और लेआउट से ही सारा कस्टमाइज होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हो। तो यहाँ पे जो है होता क्या है कि नहीं आता है सही से, ठीक है। यहाँ से जो है कस्टमाइज आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे होता क्या है कि समझाने में आपको जो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। आप सही तरीके से मोबाइल से समझ ही नहीं सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं पहले ही बता दिया हूँ कि इसमें जो है आपको तरीका सिर्फ बताऊँगा, ठीक है, कि कस्टमाइज जो है क्या क्या चीज़ करना पड़ता है। बाकी आपको मैं बता दूं, आप जो है कस्टमाइज भी बहुत ही आसानी से कर सकते हो। यहाँ पे जो है आपको करना क्या होगा, चलिए मैं डेस्कटॉप साइड में आपको बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ तीन लाइन पे हम क्लिक करेंगे और पहले मैं बता देता हूँ कि ये जो है गूगल क्रोम ब्राउज़र के अंदर में ओपन कर रखा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपको करना क्या होगा कि डेस्कटॉप साइड ओपन करना होगा। नीचे जो है यहाँ डेस्कटॉप साइड लिखा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे जो है डेस्कटॉप साइट ओपन हो गया। अब ओपन होने के बाद होता क्या है कि यहीं से जो है सारा ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि हेडर में लोगो लगा हुआ है, तो पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करके सबको कस्टमाइज़ किया जाता है यहाँ पे जो है। और मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे लिखा हुआ है मेन, यहाँ पे देख सकते हो मेन मेनू, ठीक है। मेन मेनू में तीन लाइन पे जो हमने क्लिक किया था तो वहाँ पे बुद्धा स्टेटस, महाकाल स्टेटस जो लिख के आ रहा था। तो यहाँ पे चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ। तो हमने पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक कर दिया। क्लिक होने के बाद मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सारा ऑप्शन आपको दिख जाता है। बाकी यार मैं आपको सही तरीके से मैं नहीं बता सकता हूँ क्योंकि इसमें जो है जूम इन जूम आउट जो है करना होता है, ठीक है। बाकी करने वाले जो है बहुत ही सारे लोग करते क्या है कि मोबाइल से भी थीम को कस्टमाइज़ कर देते हैं। मैं जब ब्लॉगर को स्टार्ट किया था तो मोबाइल से ही जो है थीम की कस्टमाइज़ मैं करता था, ठीक है। मैं किया था कैसे, जैसे कि मेरे सामने किसी का वीडियो आया, ठीक है, और उस वीडियो में जो है बताया कि कस्टमाइज़ कैसे किया जाता है, लेकिन उस भाई ने जो है लैपटॉप से बताया था, ठीक है। तो मैं उसके अंदर में तो सीख गया तो लैपटॉप से कैसे किया जाता है, लेकिन फिर भी पूरे तरीके से उसने जानकारी नहीं दिया था।
कि फुल कस्टमाइज जो है कैसे किया जाता है। लेकिन मैं अपने चैनल पे एक वीडियो अपलोड कर रखा हूँ जिसके अंदर में जो है पूरे थीम को जो है फुल कस्टमाइज कैसे किया जाता है, जिससे कि आपको एडसेंस का भी अप्रूवल मिलेगा और आपका ब्लॉगर जो है बहुत ही अच्छा दिखेगा, जिससे कि आपके ब्लॉगर पे ट्रैफिक भी आएगा, ठीक है। तो उस वीडियो का लिंक जो है नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। मात्र जो है वो दस मिनट का वीडियो है, आप दस मिनट तक जो है आराम से बैठ के देख लेना और फिर जो है आप अपने मोबाइल से भी क्या कर सकते हो कि किसी भी थीम को कस्टमाइज कर सकते हो। यहाँ पे होता क्या है कि पेज ओपन करना पड़ता है, ठीक है, बार बार इस पेज को ओपन करो, उस पेज को ओपन करो, ठीक है। यहाँ पे जो है लिंक सेट करना पड़ता है। तो लैपटॉप से जो होता है ना बहुत ही आसान तरीके से होता है। लेकिन देखो अगर आप सीख जाते हो ना, चाहे मैं लैपटॉप से ही बना के वीडियो में डाला हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। लेकिन दस मिनट का वीडियो है, अगर आप उसको देख लेते हो तो आप किसी भी थीम को कस्टमाइज़ कर सकते हो, वो भी फिर आपको लैपटॉप की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, आप अपने मोबाइल से ही किसी भी थीम को क्या कर सकते हो कि कस्टमाइज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे होगा क्या कि मैं बताऊँगा और यहाँ पे जो है लगेगा नहीं अच्छा, ठीक है। यहाँ पे बार बार होता क्या है कि क्लिक करना पड़ता है, इन सभी में होगा क्या कि बार बार क्लिक करना पड़ेगा, बार बार लिंक सेट करना पड़ेगा, यहाँ पे सबका कस्टमाइज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि डेस्कटॉप साइड में ओपन है, ठीक है। तो होता क्या है कि लैपटॉप के अंदर में कि वो पहले ही से डेस्कटॉप साइड होता है, तो उसमें डेस्कटॉप साइड ओपन होता है और लैपटॉप में समझाने में बहुत ही आसान होता है और आपको भी समझ में आ जाएगा। तो उस वीडियो का लिंक नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप ये वीडियो जो देखे हो तो आपका टाइम वेस्ट नहीं हुआ है, ठीक है, ख़राब नहीं हुआ है। मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर में सिर्फ मैं आपको ये बताऊं कि इसके अंदर में जो है थीम का कस्टमाइज क्या क्या चीज़ किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है व्यू ब्लॉग पे क्लिक करके मैं ओपन करके पहले ही बता दिया हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो इस थीम को। बाकी मैं आपको बता दूं कि एडसेंस अप्रूवल के लिए थीम जो है नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो आपको मिल जाएगा, उस पर भी क्लिक करके आप उसको भी डाउनलोड करके अपने ब्लॉगर पे लगा सकते हो। मेरा एक हार्ट टचिंग हिंदी लाइन का वेबसाइट है, उसके अंदर में लगा रखा हूँ। एक research tech news का ब्लॉग है, उसके अंदर में लगा रखा हूँ। उसी थीम को आप जो है किसी भी वेबसाइट के लिए यूज कर सकते हो और आपको जो है उस पर हंड्रेड परसेंट गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा। तो चलिए यार, यही जानकारी देना था आपको। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना लाइक। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने से ये फ़ायदा होगा कि आगे मैं इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।